दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल क्रिकेट क्रेजी धर्म पे। तो आज हम चर्चा करें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो तीन मैच की एक दिवसीय सीरीज खेली जानी है सत्रह मार्च से, उसके बारे में और उसमें क्या रहेगा Playing 11 और क्या रहेगा pitch report. तो भारतीय क्रिकेट टीम एक दिवसीय फॉर्मेट में करीब दो महीने बाद कोई मैच खेलने वाली है और टीम इंडिया ने अपना आखिरी मैच जो है वो वनडे मैच में 24 जनवरी 2023 को इंदौर में न्यूजीलैंड के खिलाफ खेला था। उस मैच में भारत ने 90 रन से जीत हासिल की थी। भारतीय टीम ने दो महीने पहले घरेलू मैदान पर न्यूजीलैंड और श्रीलंका दोनों को एक दिवसीय और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल सीरीज में हराया था। दूसरी ओर ऑस्ट्रेलिया के नवंबर ऑस्ट्रेलिया ने नवंबर 2022 में घरेलू मैदान पर इंग्लैंड के खिलाफ तीन जीरो से जीत हासिल करी थी। सीरीज का पहला मैच मुंबई के Wankhede स्टेडियम में खेला जाना है। श्रेयस अय्यर जो हैं चोट के कारण वनडे सीरीज से पूरी तरह से उपलब्ध नहीं रहेंगे और पूरी वो बाहर रहेंगे। रोहित शर्मा अपने पारिवारिक प्रतिबद्धताओं के कारण पहला वनडे नहीं खेल पाएंगे। रोहित शर्मा की गैर मौजूदगी में हार्दिक पांड्या टीम की कप्तानी करते नजर आएंगे। केएल राहुल विकेट के पीछे हो सकता है वो विकेट कीपिंग का जिम्मा संभालेंगे। उधर ऑस्ट्रेलिया का भी हाल कुछ ऐसा ही है और पैट कमिंस के मां के निधन के कारण ऑस्ट्रेलिया में अभी वो वापस हैं, वही हैं और वनडे सीरीज के लिए भारत नहीं लौट पाएंगे। उनकी जगह स्टीवन स्मिथ ऑस्ट्रेलियाई टीम की कमान संभालते नजर आएंगे। आपको बात करें अगर ओपनिंग जोड़ी का, तो पहले एक दिवसीय मैच में रोहित की जगह ईशान किशन और शुभमन गिल पारी की शुरुआत कर सकते हैं, जबकि सूर्य कुमार यादव मध्य क्रम में खेलते नजर आ सकते हैं। तीन नंबर पे की अगर बात करें तो कोहली आएंगे, चौथे नंबर पे सूर्य कुमार यादव नजर आएंगे और पांचवें नंबर पे केएल राहुल, छठे नंबर पे अगर हम बात करें तो खुद कप्तान हार्दिक पांड्या नजर आएंगे। सातवें नंबर पे रविंद्र जडेजा का खेलना संभव संभावना पूरा ज्यादा है, रविंद्र जडेजा के खेलने का संभावना बहुत ज्यादा है और आठवें नंबर पे संभवतः कुलदीप यादव होंगे दूसरे स्पिनर। <clears throat> नौवें नंबर की अगर बात करें तो अक्षर पटेल को मौका मिल सकता है और दसवें नंबर की अगर बात करें तो मोहम्मद सिराज और शार्दुल ठाकुर ग्यारहवें नंबर पे बल्लेबाजी करेंगे। हो सकता है मोहम्मद शमी या उमरान मलिक को भी मौका मिले तीसरे गेंदबाज के तौर पे, लेकिन ये देखने वाली बात होगी। वैसे मोर और लेस Playing 11 यही होने वाला है। अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की तो मिशेल स्टार्क के साथ नॉर्थन एलिस या सीन एबॉट में से कोई एक दूसरा फ्रंट लाइन पेसर हो सकता है। विकेट के पीछे की जिम्मेदारी एलेक्स कैरी के पास होगी और ऑस्ट्रेलियाई टीम मैनेजमेंट को David Warner, Travis Head, Steven Smith, Marnus Labuschagne, Glenn Maxwell और मार्कस स्टोइनिस से महत्वपूर्ण भूमिका की उम्मीद रहेगा। बात करें अगर pitch report की तो pitch report में वो Wankhede Wankhede स्टेडियम की पिच जो है लाल मिट्टी की बनी हुई है और उस स्टेडियम की सतह जो कि स्टेडियम की सतह को काफ़ी कठोर बनाती बनाती है, जिससे गेंदबाज को अतिरिक्त उछाल मिलता है। और यहाँ पर टेस्ट odi टी ट्वेंटी में पिच का बिल्कुल मिजाज अलग होता है। और Wankhede स्टेडियम में pitch report की बात अगर हम करते हैं तो यहाँ पे ज़्यादातर हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे बल्लेबाज और गेंदबाज को बल्लेबाज को अच्छी बल्लेबाजी करने में मदद मिलती है और यहाँ पर पिच पर गेंदबाजों के लिए अच्छी उछाल भी मिलती है। तो पिच मेरे ख्याल से बिल्कुल बैलेंस्ड होने वाला है और आप लोग इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसमें तेज गेंदबाज को भी मदद मिलेगा, स्पिनर को भी मदद मिलेगा। तो इसके अकॉर्डिंग आप अपना ड्रीम इलेवन में टीम बना सकते हैं। मिलते हैं नए अपडेट के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच, नमस्कार।